पीएम मोदी ने विकसित भारत, विकसित राजस्थान कार्यक्रम में लाभार्थियों को किया संबोधित। Kotputli राजकीय Sardar senior secondary school ground में वीसी के जरिए कैबिनेट मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़, विधायक हंसराज पटेल, कलेक्टर कल्पना अग्रवाल सहित आमजन ने सुना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज विकसित भारत विकसित राजस्थान कार्यक्रम के तहत प्रदेश की सत्रह हजार करोड़ डीडीएच की विभिन्न परियोजनाओं का वर्चुअल लोकार्पण, शिलान्यास और उद्घाटन किया। इस दौरान पीएम मोदी ने प्रदेश की सभी विधानसभाओं के लाभार्थियों को वीसी के माध्यम से संबोधित भी किया। कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने भी अपना उद्बोधन दिया। तो वहीं जिला Kotputli बहरोड मुख्यालय पर जिला स्तरीय विकसित भारत संकल्प यात्रा संवाद कार्यक्रम राजकीय सरदार उच्च माध्यमिक विद्यालय में राजस्थान सरकार में कैबिनेट मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़ के मुख्य आतिथ्य में आयोजित किया गया, जबकि समारोह की अध्यक्षता स्थानीय विधायक हंसराज पटेल ने की। संवाद कार्यक्रम के दौरान आमजन सहित अधिकारी कर्मचारी जनप्रतिनिधियों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के संबोधन को सुना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वर्चुअल संवाद कार्यक्रम के दौरान राजस्थान सरकार में कैबिनेट मंत्री कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने शुक्रवार आज प्रधानमंत्री के उद्बोधन को स्थानीय जनता कार्यकर्ताओं को लाभार्थियों के साथ सुना और राजस्थान की जनता की ओर से प्रधानमंत्री का आभार व्यक्त किया। जिला स्तरीय संवाद कार्यक्रम में कैबिनेट मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़, विधायक हंसराज पटेल तथा जिला कलेक्टर कल्पना अग्रवाल के द्वारा उत्कृष्ट कार्य करने वाले अधिकारियों व कर्मचारियों को प्रशस्ति पत्र प्रदान करके सम्मानित किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वर्चुअल लोकार्पण, उद्घाटन एवं शिलान्यास समारोह के दौरान राजस्थान सरकार में कैबिनेट मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने कहा कि विकसित भारत के लिए सशक्त, समृद्ध, आत्मनिर्भर विकसित राजस्थान भी जरूरी है। अब तक प्रधानमंत्री द्वारा जिन परियोजनाओं थी सौगात राजस्थान प्रदेश को दी है, उससे युवा को रोजगार उपलब्ध कराने के साथ साथ औद्योगिक विकास को भी गति मिलेगी। कार्यक्रम के दौरान संबोधित करते हुए कैबिनेट मंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के अंतिम पंक्ति में खड़े व्यक्ति को मुख्य धारा में जोड़ने के लिए कार्य कर रहे हैं। उन्होंने विश्व में देश का मान सम्मान बढ़ाया है। प्रधानमंत्री का लक्ष्य दो तक देश को विश्व के अग्रणी देशों में शामिल करना है। साथ ही उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री की योजनाओं से सभी वर्गों के लोग लाभान्वित हुए हैं। इस अवसर पर कैबिनेट मंत्री ने कहा कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने Kotputli जिले के लिए कई सौगातें दी हैं, जिसमें Kotputli में सड़कों का विस्तार, बानसूर तथा पुतलीकट पर फ्लाईओवर का निर्माण, अंबाला से अलवर तक हाईवे का निर्माण, युवाओं के एलबीएस कॉलेज में इंडोर स्टेडियम का निर्माण करवाया गया है। साथ ही उन्होंने सभा में उपस्थित लोगों से अपील की कि विकसित भारत तथा विकसित राजस्थान बनाने के लिए सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ाना होगा। राठौड़ ने कहा कि माननीय प्रधानमंत्री ने गरीबों की पीड़ा को समझते हुए बहुत सारी योजनाएं घर-घर तक पहुंचाई है। पूरे भारत में 11 करोड़ से अधिक महिलाओं को उज्ज्वला गैस योजना के तहत गैस सिलेंडर वितरित किए हैं। पीने के पानी तथा सिंचाई के लिए हर घर नल योजना, राजस्थान के 23 जिलों के लिए ईआरसीपी योजना इन सभी जिलों के लिए एक वरदान साबित होगी। इस योजना के अंतर्गत 3 लाख हेक्टेयर भूमि के लिए सिंचाई की सुविधा भी उपलब्ध करवाई जाएगी। साथ ही इसका 90% पैसा केंद्र सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। राजस्थान की महिलाओं के लिए राजस्थान सरकार द्वारा उज्ज्वला योजना के तहत महिलाओं को आर एस फोर सौ पैसे में गैस सिलेंडर उपलब्ध करवाया जा रहा है। कार्यक्रम में Kotputli विधायक हंसराज पटेल, जिला कलेक्टर कल्पना अग्रवाल, अतिरिक्त जिला कलेक्टर योगेश कुमार डागुर, जिला परिषद की अतिरिक्त मुख्य कार्यकारी अधिकारी रामनिवास, जिला रसद अधिकारी बनवारी लाल, जिला जनसंपर्क अधिकारी नितिन कुमार, डीटीओ सुनील सैनी, प्रधान संपादक दैनिक इंदौरिया समाचार जगत डॉक्टर राकेश शर्मा, जिला शिक्षा अधिकारी राम सिंह यादव, सूचना एवं प्रौद्योगिकी उपनिदेशक सुनील मीणा, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग उपनिदेशक विपिन चौधरी, सीएमएचओ निर्मल जैन, पीडब्ल्यूडी के सेक्शन इंजीनियर जेपी यादव, उपखंड अधिकारी मुकुट चौधरी, तहसीलदार सौरभ गुर्जर सहित सभी जिला स्तरीय अधिकारी, कर्मचारी व जनप्रतिनिधि तथा बहुसंख्यक लाभार्थी उपस्थित रहे।
पिछली बार बाहर के राष्ट्रों कुछ, कुछ देश थे, कुछ देश के कुछ ताकतें थी जिन्होंने इसको तूल देने की कोशिश करी। अभी भी लगातार केंद्र सरकार के ना किसानों से संपर्क में है, बातचीत कर रही है। जो किसानों के हित में होगा, जो राष्ट्र के हित में होगा, उसको करने में मोदी जी की सरकार कभी नहीं रुकती, बल्कि दो कदम आगे बढ़ के करती है। लेकिन जो षड्यंत्र के रूप में करा जाता है, जो चुनाव के ध्यान में रखते हुए देश को मजबूत होने से रोकने की जो नीयत से होता है, उस वो कभी कभी सबसे पहला है सरकार के लेवल पे काम। तो सरकार के लेवल पे काम, जो पानी समुद्र में बह जाता था, जो दूसरे राज्य से निकल के बह जाता था, डबल इंजन की सरकार की ताकत है कि मध्य प्रदेश भी उसको एग्रीमेंट में आ गया, राजस्थान भी और केंद्र भी अब एग्रीमेंट में। पैसे की कमी जो जो पैसे की कमी भी नहीं रही अभी 90 परसेंट केंद्र से आएगा तो बड़े पैमाने पे ये पानी अंदर आ जाएगा राजस्थान में। दूसरा है घर घर तक ज़मीन से जो कुओं से पानी निकाल के पीने का पानी पहुंचाना, दूसरा बाँध से पीने का पानी पहुंचाना। उसके लिए पाइपलाइन वगैरह के लिए उनतीस हज़ार करोड़ रुपए मोदी जी दे चुके हैं और भी पैसे आ रहे हैं ताकि घर घर पीने का पानी पहुंचाया जा सके।
पिछली।
उसके बाद में ये भी प्रधानमंत्री जी बार बार बोल रहे हैं कि हर छत पे जो बारिश का पानी आता है उसको संरक्षण करिए, नीचे डालिए ताकि ज़मीन का जो पानी का स्तर है वापस ऊपर आए, आप उसको बचाइए ताकि आप उससे अपनी क्यारी व्यारी उस सब का बंदोबस्त करिए। तो और बजट की घोषणा भी हुई जिसमें कहा गया कि सत्तर हज़ार नौकरियाँ इसी साल लगाई जाएंगी। ये तो केवल सरकार की नौकरियाँ हैं, इसके अलावा जितना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है, सड़कें बन रही हैं, ये हवा में थोड़ी ना बन जाती हैं सड़कें, कोई ना कोई लगता है बनाने में, अलग अलग ट्रक लगते हैं, अलग रोडी लगती है, सीमेंट लगता है, सीमेंट प्लांट के अंदर नौकरियां हो जाती है, हर तरह से सिस्टम चलता है। जो पाइपलाइनें बिछ रही हैं पानी की, वो अपने आप हवा में तो आ नहीं रही, लोग लगा रहे हैं उसको, एजेंसियां लगा रही है पैसा। जितना पैसा आज भारत में, भारत की सरकार खर्च कर रही है इंफ्रास्ट्रक्चर को, और जिससे अपने आप एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रहा है हर तरफ, आज दुनिया की कंपनी भारत आना चाहती है, चाइना को छोड़कर भारत आना चाहती है, वहां पे नौकरी कौन लगेगी? भारत के युवा लोगों को। और आज प्रधानमंत्री मोदी जी सर्विस इंडस्ट्री के माध्यम से नौजवानों को तैयार कर रहे हैं, उनका स्किल डेवलपमेंट करा कर रहे हैं ताकि भारत की सीमा तक ही नहीं, पूरी दुनिया के अंदर अगर किसी को काम मिले तो भारत के नौजवानों को।
सोलर एनर्जी को लेकर के किस तरह से राजस्थान आत्मनिर्भर बन सकता?
सूर्यदेव की अपार कृपा रहती है राजस्थान के ऊपर। हमारी बहुत सारी ऐसी ज़मीनें हैं जो खाली पड़ी हैं, बंजर पड़ी हैं, वहाँ पे बहुत सारे प्रोजेक्ट बड़े-बड़े लग सकते हैं, लगने उसकी चर्चा भी शुरू हो गई है। उसके साथ-साथ हर छत के ऊपर जब हम सोलर का पैनल लगाते हैं तो वो जो सूर्य सूर्यदेव योजना, सूर्य ग्रह योजना जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने अभी घोषणा करी, उससे हर घर के अंदर बिजली उत्पादन होगी और जैसे उन्होंने कहा कि तकरीबन 300 यूनिट तक फ्री करने का लक्ष्य रहेगा उस, उसके माध्यम से।